Welcome to next exam. आज है 2 नवंबर 2022 और 2 नवंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, विश्व शाकाहारी दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 1 नवंबर को विश्व शाकाहारी दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। यह दिन मनुष्यों, जानवरों और प्राकृतिक पर्यावरण के लिए शाकाहारी होने के लाभ के बारे में प्रचार प्रसार करने के लिए मनाया जाता है। अच्छा, इसकी शुरुआत कब हुई थी? तो विश्व शाकाहारी दिवस की शुरुआत हुई थी उन्नीस सौ चौरानवे में। कब? उन्नीस सौ चौरानवे में। उन्नीस सौ चौरानवे में यूके की the vegan society ने इसकी शुरुआत की थी। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की लक्ष्मी भंडार योजना को स्कॉच पुरस्कार मिला है? तो लक्ष्मी भंडार योजना ये पश्चिम बंगाल की योजना है और अभी इसे स्कॉच पुरस्कार मिला। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। महिला सशक्तिकरण के लिए है ये लक्ष्मी भंडार योजना और इसे महिला एवं बाल विकास की श्रेणी में स्कॉच पुरस्कार मिला है। अब ये पश्चिम बंगाल की योजना है, तो ये है मैप में पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या है? कोलकाता। और कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? हुगली नदी के किनारे स्थित है। पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी और पश्चिम बंगाल के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? ला गणेशन। अच्छा, भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन कोलकाता में किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री भोजन शो की मेजबानी कोलकाता करेगा। एशिया का सबसे पुराना football tournament Durand cup Kolkata में शुरू हुआ। पश्चिम बंगाल ने विश्वविद्यालयों के कुलपति के रूप में मुख्यमंत्री को नियुक्त करने का निर्णय लिया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से प्रसिद्ध किस व्यक्ति का निधन हुआ? तो जमशेद जे ईरानी, यानी कि जे जे ईरानी, ये स्टील मैन ऑफ इंडिया के नाम से प्रसिद्ध थे और अभी इनका निधन हो गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इनको पद्म विभूषण से भी सम्मानित किया गया था और इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड भी मिला था। धातु विज्ञान के क्षेत्र में इनके योगदान के लिए इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड 2008 में मिला था और इन्होंने टाटा स्टील के बोर्ड में 2011 तक काम किया। तो इनका नाम आप याद रखिए, जमशेद जे ईरानी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रधानमंत्री मोदी किस राज्य में स्थित मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया है? तो प्रधानमंत्री मोदी ने अभी राजस्थान के मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक के रूप में घोषित किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आदिवासियों के लिए प्रसिद्ध स्थान है मानगढ़ धाम, इसको अभी राष्ट्रीय स्मारक के रूप में प्रधानमंत्री मोदी ने घोषित किया। अब ये राजस्थान में है तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अच्छा, अभी आईपीएस अधिकारी उमेश मिश्रा राजस्थान के नए डीजीपी बने। पांचवा दक्षिण एशियाई भूविज्ञान सम्मेलन जयपुर में हुआ है। Justice Pankaj Mithal Rajasthan high court के 40वें मुख्य न्यायाधीश बने हैं। अडानी ग्रेन्स ने दुनिया का सबसे बड़ा पवन सौर ऊर्जा संयंत्र राजस्थान में शुरू किया है। राजस्थान में 512 नई इंदिरा रसोइयों का शुभारंभ किया गया और राजस्थान सरकार ने मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना शुरू की। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में स्थित रानीपुर देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बना? तो रानीपुर ये उत्तर प्रदेश के चित्रकूट जिले में है और ये उत्तर प्रदेश का चौथा और देश का तिरपनवां टाइगर रिजर्व बना है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ये उत्तर प्रदेश में है तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौंच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी केंद्र सरकार ने उत्तर प्रदेश में तराई हाथी रिजर्व को मंजूरी दी। उत्तर प्रदेश सरकार ने पहली बार महिला पीएसी बटालियन के गठन की घोषणा की।
उत्तर प्रदेश सरकार ने सोलर रूफटॉप प्रोजेक्ट शुरू करने का निर्णय लिया है। उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला। उत्तर प्रदेश सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के राष्ट्रपति ने इस्तीफा दिया? तो अभी लेबनान के राष्ट्रपति ने इस्तीफा दिया है। लेबनान के अभी तक राष्ट्रपति थे मिशेल आउन। इन्होंने अपना छह साल का कार्यकाल पूरा करके राष्ट्रपति के पद से इस्तीफा दे दिया है। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब लेबनान, तो ये है मैप में लेबनान। लेबनान की कैपिटल क्या है? बेरूत। लेबनान की करेंसी क्या है? लेबनानी पाउंड। और लेबनान के अभी तक राष्ट्रपति थे मिशेल ऑन। अब जो भी राष्ट्रपति बनेंगे उनके बारे में मैं आपको बताऊंगा। अच्छा, अभी यूके के नए प्रधानमंत्री बने हैं ऋषि सुनक। उल्फ क्रिस्टरसन ये स्वीडन के नए प्रधानमंत्री चुने गए। अब्दुल लतीफ राशिद ये इराक के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। कैप्टन इब्राहिम त्रोहे ये बुर्किना फासो के नए राष्ट्रपति चुने गए हैं। अच्छा, चाड के प्रधानमंत्री अल्बर्ट पाहिमी पाड़के ने इस्तीफा दिया और जॉर्जिया मेलोनी इटली की पहली महिला प्रधानमंत्री बनेंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में उत्तर प्रदेश के पहले डेटा सेंटर का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो अभी ग्रेटर नोएडा में उत्तर प्रदेश के पहले डेटा सेंटर का उद्घाटन किया गया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ग्रेटर नोएडा के नॉलेज पार्क में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने डेटा सेंटर का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने कहा दो हेलीपैड लॉन्च किए हैं? तो हमारे रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, इन्होंने अभी दो हेलीपैड लद्दाख में लॉन्च किए। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। इनमें से एक हनले में है और दूसरा पूर्वी लद्दाख के थाकुंग में है। अब लद्दाख, तो लद्दाख में मैं भी सुभाष अभियान शुरू किया गया। अग्नि तत्व अभियान का पहला सेमिनार लेह में आयोजित किया गया। छब्बीसवीं सिंधु दर्शन यात्रा लेह में शुरू हुई। सांस्कृतिक विरासत को संरक्षित करने के लिए भारत के पहले सामुदायिक संग्रहालय का उद्घाटन लेह में हुआ। भारत का पहला चलता फिरता सिनेमाघर, इसे रोविंग सिनेमा हॉल बोलते हैं, ये लेह में स्थापित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने अपनी नई पुस्तक न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया का विमोचन किया है? तो फ्रांसीसी लेखक हैं रेने नाबा, इन्होंने अपनी नई पुस्तक न्यूक्लियराइजेशन ऑफ एशिया का विमोचन किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी डॉक्टर बिमल जालान ने from dependence to self reliance पुस्तक लिखी। साहिल सेठ ने अपनी पुस्तक अ कंफ्यूज्ड माइंड स्टोरी का विमोचन किया।
अक्षय शाह और स्टीफन ऑल्टर ने नई पुस्तक the Corbett papers का संकलन और संपादन किया। शशि थरूर ने एक नई किताब अंबेडकर अ लाइफ लिखी है। तो ये अभी रिसेंट की बुक है, ये आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एक नवंबर को किस राज्य का स्थापना दिवस राज्योत्सव दिवस के रूप में मनाया गया? तो अभी कर्नाटक ने एक नवंबर को अपना स्थापना दिवस राज्योत्सव दिवस के रूप में मनाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, कर्नाटक ने अपने स्थापना दिवस को राज्योत्सव दिवस के रूप में मनाया है और केरल का स्थापना दिवस भी एक नवंबर को होता है। केरल ने केरल पिरवी दिवस के रूप में मनाया है। अब ये कर्नाटक की बात है तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक के गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अच्छा, अभी पुनीत राजकुमार को कर्नाटक रत्न पुरस्कार दिया जाएगा। कर्नाटक सरकार ने विधानसभा में कन्नड़ भाषा व्यापक विकास विधेयक 2022 पेश किया। कर्नाटक के राज्यपाल ने धर्मांतरण विरोधी विधेयक को मंजूरी दी और कर्नाटक सरकार ने कृषि को बढ़ावा देने के लिए ईसा आउटरीच के साथ समझौता किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई यूएनएचसीआर की रिपोर्ट के अनुसार दुनिया भर में कितने मिलियन लोग जबरन विस्थापित हैं? तो यूएनएचसीआर यानी कि United Nation High Commission for Refugees, इसकी रिपोर्ट के अकॉर्डिंग दुनिया भर में 103 मिलियन लोग जबरन विस्थापित हैं। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। 103 मिलियन का मतलब है हर 77 में से एक व्यक्ति जबरन विस्थापित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पूर्वोत्तर का पहला एक्वा पार्क किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो अभी अरुणाचल प्रदेश में नॉर्थ ईस्ट का पहला एक्वा पार्क स्थापित किया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश की गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. Next question है, हाल ही में कहां की नम्मा मेट्रो रेल ने व्हाट्सएप पर क्यूआर टिकट सेवा शुरू की है? तो नम्मा मेट्रो ये एक चैटबॉट है, ये व्हाट्सएप के थ्रू चैटबॉट है और ये क्यूआर टिकट सेवा बेंगलुरु मेट्रो रेल कॉरपोरेशन ने शुरू की है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2022 मैक्सिकन फार्मूला वन चैंपियनशिप किसने जीती है? तो अभी मैक्स वर्स्टप्पन ने 2022 मैक्सिकन फार्मूला वन चैंपियनशिप जीती। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अच्छा, अभी 2022 का United States Formula One Grand Prix ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। जापानी फार्मूला वन ग्रैंड प्रिक्स ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। 2022 का Dutch Formula One Grand Prix ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता था। और 2022 का फ्रेंच ग्रैंड प्रिक्स का खिताब ये भी मैक्स वर्स्टप्पन ने जीता। अच्छा, Singapore Formula One Grand Prix ये सर्जियो पारेज ने जीता। और सेबेस्टियन बेटल ने फार्मूला वन से संन्यास की घोषणा की है। तो फार्मूला वन से रिलेटेड इतने क्वेश्चन अभी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एससीओ शासनाध्यक्षों की 21वीं बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? तो एससीओ शासनाध्यक्षों की 21वीं बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किया है हमारे विदेश मंत्री एस जयशंकर ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अच्छा, एससीओ यानी कि शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई थी? 2001 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बीजिंग में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? जांग मिंग। कौन है? जांग मिंग। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में भगवान शिव की दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा का अनावरण कहाँ किया गया है? तो अभी नाथ द्वारा में भगवान शिव की दुनिया की सबसे ऊंचे प्रतिमा का अनावरण किया गया। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में Luiz Inacio Lula da Silva किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो Luiz Inacio Lula da Silva ये किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।
आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। NEXT EXAM always with you. Thanks for watching.